हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Explore_Canada पे। और आज की इस वीडियो का टॉपिक है submission of EOI। So Manitoba PNP की ये सीरीज़ का पार्ट 3 है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि हम, आ, मैनिटोबा पीएनपी की EOI के लिए रिक्वेस्ट कैसे सबमिट करा सकते हैं। ये बिल्कुल ही सिंपल सा प्रोसेस है और ये वीडियो हो सकता है अभी तक की मेरी सबसे लेंथी वीडियो हो, क्योंकि इसमें मैं काफ़ी डिटेल में आपको सारा प्रोसेस बताऊंगा। सो आप प्लीज़ पेशेंस के साथ पूरी वीडियो देखना और आपको पता चलेगा कि पीएनपी की फ़ाइल कैसे लगानी है। अगर आपका एक्सपीरियंस पूरा हो रहा है, आप एलिजिबल हैं, तो ये वीडियो प्लीज़ पूरा एंड तक देखिए। और अब मैं आपको अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे, जैसे कि पहले आप पिछली वीडियो में भी आपको सारा पॉइंट सिस्टम समझाया था, वैसे ही EOI का भी इस वीडियो में आपको सारा दिखाऊंगा।
फ्रेंड्स, अब एक बार फिर हम चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ और आपको दिखाता हूँ कि कैसे हम सबमिट करा सकते हैं अपनी मैनिटोबा पीएनपी की EOI, expression of interest। तो स्क्रीन पे हम अपने यूज़र अकाउंट के पास पहुँचते हैं और वहाँ पे अपना लॉगिन इन्फॉर्मेशन डाल के, आ, अपने मैनिटोबा पीएनपी को लॉगिन करते हैं। लेकिन हम में से कईयों के पास अभी भी मैनिटोबा पीएनपी का अकाउंट नहीं होगा, तो इसके नीचे ही ऑप्शन आता है न्यू यूज़र का। लेकिन उससे भी पहले हमारे पास क्वेश्चन है कि ये पेज हम कहाँ से निकालें। तो हम जस्ट गूगल पे जाएंगे और MPNP login online, और यहाँ पे आ जाएगा user account self administration log on. उसके बाद न्यू यूज़र पे जाके यहाँ पर हम अपनी सारी डिटेल भरेंगे और अपना एक लॉगिन क्रिएट कर लेंगे। इसके लिए आपको अपना एक ईमेल एड्रेस चाहिए होगा, कोई भी आप अपना यूज़र नेम रख सकते हो, पासवर्ड रख सकते हो और एक सिक्योरिटी क्वेश्चन। जब आपका ये लॉगिन क्रिएट हो जाएगा, आपका एक मैनिटोबा पीएनपी का एक अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद आप वापस उस पेज पर आकर अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे और लॉगिन करेंगे। फिर हम उसके अंदर ऑप्शंस आएंगे हमारे पास कि access Manitoba, companies online, Manitoba PNP, water licensing portal. So हमें जाना है MPNP में।
यहाँ पर मैंने ऑलरेडी मेरी फ़ाइल क्रिएट हो रखी है, लेकिन आपको मैं बताता हूँ, सबसे पहले आप जाओगे अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर। और यहाँ पर जो भी आपकी इंफॉर्मेशन है, आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन वो आप फिल आउट करोगे। और बाद में जब आप एंड में सेव करने लगोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप एलिजिबल हो या नहीं। अगर आपने कोई भी एक ऐसा ऑप्शन पिक किया है जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से नीचे है तो आपको कंप्यूटर बता देगा कि आप इन एलिजिबल हो और आपको वो चीज़ इम्प्रूव करनी होगी, उसमें और आपको टाइम देना पड़ेगा। और आप जब भी एलिजिबल होगे, ये आपका एलिजिबिलिटी फॉर्म सेव हो जाएगा और फिर आप अपनी EOI को प्रोसेस करना स्टार्ट कर सकते हो और अपना EOI के लिए आप सारी इंफॉर्मेशन फिल आउट कर सकते हो। यहाँ पर मेरी तो सारी इंफॉर्मेशन फिलअप है, पर मैं आपके साथ एक बार गो थ्रू करता हूँ सारी चीज़ों को। तो एलिजिबिलिटी के लिए पहले आपको बताना है कि आप MPNP में अपनी एप्लीकेशन डालना चाहते हो, आप बहुत इंटरेस्टेड हो मैनीटोबा में, आप मैनीटोबा में सेटल होना चाहते हो। और उसके बाद आप कहोगे कि आप PNP स्किल्ड वर्कर में जाना चाहते हो। अगर आप कोई बिज़नेस वगैरह ओपन करना चाहते हो तो आप बिज़नेस स्ट्रीम में जाओगे, नहीं अगर आपके पास कोई जॉब है फुल टाइम तो आप PNP for skilled worker category में जाओगे। उसके बाद आप अपने क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हो, आर यू मैरिड और common law relationship with any Canadian citizen और परमानेंट रेजिडेंट, और इससे रिलेटेड आपके आपके स्क्रीन पे कुछ और क्वेश्चंस आएंगे, उन सभी क्वेश्चंस को आप फिल करते हुए जाओ। और यहाँ पे एक और भी बढ़िया ऑप्शन आता है उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने यहाँ मैनीटोबा में ही अपनी स्टडी कंप्लीट करी है, आ, तो उनके लिए ऑप्शन है have you graduated in past three years with a post secondary Manitoba minimum of one year program of full time course work. अगर किसी ने भी यहाँ पिछले तीन साल में एटलीस्ट एक साल की फुल टाइम स्टडी करी है तो उनके लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन आता है कि आप जस्ट EOI सबमिट करो, आपको कोई पॉइंट क्राइटेरिया से लेना देना नहीं और आपकी सीधा इनविटेशन आएगी और आप PNP में सेलेक्ट हो जाओगे। जबकि दूसरे जितने भी वर्कर्स हैं, स्किल्ड वर्कर्स या फिर जो भी स्टूडेंट्स दूसरी प्रोविंस से मूव होके मैनिटोबा में पीआर लेने आते हैं तो उन सबको एक पॉइंट्स का क्राइटेरिया फॉलो करना पड़ता है और कुछ पॉइंट्स अचीव करने पड़ते हैं जिसके बाद वो अपनी फ़ाइल लगा सकते हैं। और उनके लिए भी पॉइंट्स अचीव करना इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं होता। एक साल का यहाँ मैनिटोबा में एक्सपीरियंस लेके हम अपने पॉइंट्स पूरे कर सकते हैं। यहाँ नीचे ऑप्शन आता है जहाँ पर भी आप अब काम करते हो वो एक जॉब का नॉक कोड चाहिए और यहाँ उसके साइड में ही एक लिंक दिया हुआ है, find the NOC code for my occupation. इसको आप क्लिक करोगे तो आपको एक और स्क्रीन पे ले जाएगा जहाँ पे आपको नॉक कोड्स बता देंगे। आपकी जो भी पोजीशन है वो आप टाइप करो, उसके साथ जो भी नॉक कोड मैच करता होगा वो आपको स्क्रीन पर लिखा जाएगा और वो आपने यहाँ पे इस बॉक्स के अंदर लिख कर साथ में वेरीफाई करना है और आ, वो आपकी जॉब डिस्क्रिप्शन यहाँ से आ, उसी नॉक कोड के साइड पे लिखी आ जाएगी। देन उसके बाद आता है लैंग्वेज टेस्ट। तो जो भी आपने आइल्स या फिर सेल्पिप का एग्ज़ाम दिया है उसके स्कोर आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। और यहाँ पे मिनिमम जैसे कि C L B level four है तो अगर आपका C L B level four से कम आता है तो आप इन एलिजिबल हो जाते हो और आप मैनिटोबा पी एन पी नहीं लगा सकते, जो कि बहुत इजी होता है अचीव करना। सी एल बी लेवल फोर कोई इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। और एक बार आप एलिजिबल हो गए, आपने सेव किया और आपकी प्रोफाइल सेव होगी। अब हम प्रोसेस करते हैं अपनी EOI application. इसके तीन पार्ट्स आएंगे, personal information, more information, forms and document. Forms and document जो होता है ये खाली जाएगा। अभी जब हम EOI सबमिट कराते हैं उसके साथ में कोई भी हमारा फॉर्म वगैरह नहीं जुड़ता, तो हमारे पास सिर्फ दो ही आ, फिल करने के लिए ऑप्शंस होते हैं, सेक्शन वन पर्सनल इंफॉर्मेशन और सेक्शन टू मोर इंफॉर्मेशन। पहले हम पर्सनल इंफॉर्मेशन फिल करेंगे। इसके अंदर आप अपना family name, given name, date of birth, email address और आपका पासपोर्ट कब एक्स सॉरी आपका वीज़ा कब एक्सपायर हो रहा है, आपके सिटीज़न कंट्री और ये सारा कुछ आपने यहाँ लिख के सेव कर दिया। मुश्किल से दो मिनट लगेंगे पहला पर्सनल डिटेल्स भरने में। फिर हम जाएंगे मोर इंफॉर्मेशन पे।
मोर इन्फॉर्मेशन में जाके आप सारी अपने कनाडा की हिस्ट्री वगैरह, आपने यहाँ पे क्या किया, आपने यहाँ पे मूव हुए और आपने किसी और प्रोविंस में काम किया है कि नहीं किया, आपने एक्सप्रेस एंट्री की प्रोफाइल बनाई है कि नहीं बनाई। अगर आप, मैंने जैसे कि एक्सप्रेस एंट्री की प्रोफाइल नहीं बनाई हुई तो मैंने नो किया, पर जो लोग इसको येस करते हैं उनसे वो एक्सप्रेस एंट्री की आईडी पूछता है और जॉब सीकर वैलिडेशन कोड भी पूछता है कि जो भी आपका नॉक कोड होएगा, जहाँ जो भी आपने जॉब कर रहे हो उससे रिलेटेड, और क्या आपके पास जो क्रेडेंशियल्स आपने अचीव करे हैं कहीं पर भी किसी आउटसाइड कनाडा, तो उसके आपने वेस्ट करवाई है कि नहीं करवाई, वो सारा कुछ आपसे ये इन्फॉर्मेशन पूछते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने नहीं बनाई तो हम इसको नो कर देंगे। इसका फ़ायदा ये होता है कि अगर आपका इनविटेशन आ जाती है, उसके बाद आपकी फ़ाइल अप्रूव होती है, आपको 600 पॉइंट्स मिलते हैं। वो 600 पॉइंट्स इस एक्सप्रेस एंट्री प्रोफाइल में अपने आप ऐड हो जाएंगे, क्योंकि आपने ऑलरेडी मैनिटोबा पीएनपी के साथ अपनी एक्सप्रेस एंट्री फ़ाइल को कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हम आते हैं कनेक्शंस टू मैनिटोबा में। कनेक्शंस के लिए हमारे पास कोई क्लोज रिलेटिव होना चाहिए कनाडा का में, या फिर आपके पास छः महीने का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए मैनिटोबा का, और आपके पास टू ईयर की स्टडी हो सकती है, या फिर एट टू ट्वेल्व मंथ की मिनिमम स्टडी हो सकती है। इसके अलावा आपका कोई फ्रेंड या रिलेटिव होना चाहिए कनाडा में जो कि मैनिटोबा में एटलीस्ट एक साल से रह रहा है। It and he should be a permanent और सिटीज़न ऑफ कनाडा, और परमानेंट रेजिडेंसी लेने के बाद एक साल उसको मैनिटोबा में रहते हुए होना चाहिए। इसके बाद आप अपनी डिज़ायर डेस्टिनेशन आपसे पूछते हैं। अगर आप यहाँ पे विनिपेग सेलेक्ट करते हो तो आपको ज़ीरो पॉइंट मिलेगा, लेकिन अगर आप विनिपेग के अलावा कोई और सिटी चूज़ करते हो जहाँ पे आप मैनिटोबा में अपना सेटलमेंट करना चाहते हो अपनी, तो उसके आपको फिफ्टी पॉइंट एक्स्ट्रा मिलेंगे। बाकी आप कहीं और किसी प्रोविंस में रहे हो, आपके स्पाउस कहीं किसी और प्रोविंस में रहे हैं, या फिर आपने कोई स्टडी कनाडा में किसी और प्रोविंस में करी है, वर्क किया है, या आपका कोई क्लोज रिलेटिव कनाडा में या किसी और प्रोविंस में रहता है, तो उन सारे क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछते हैं फंड्स के रिगार्डिंग, जबकि यहाँ साइड पे मेंशन किया हुआ है इन्होंने कि मिनिमम टेन थाउजेंड डॉलर्स आपको शो करने हैं, लेकिन अगर आपके पास मैनिटोबा में फुल टाइम जॉब है सो आई डोंट थिंक हमें ten thousand as a show money करने की ज़रूरत पड़ेगी, as we are full time worker of Manitoba.
बट अगर आप कनाडा की किसी और प्रोविंस में या फिर कनाडा से बाहर कहीं अप्लाई कर रहे हो और आपको अपनी फ़ाइल जितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिखानी है उसके लिए आप उतने ज़्यादा फंड शो कर सकते हो। It's recommended but not mandatory. इसको हम सेव करेंगे और हम अगले फॉर्म्स एंड डॉक्यूमेंट्स की तरफ बढ़ते हैं। फॉर्म्स एंड डॉक्यूमेंट्स में आ, आपको अभी कुछ भी शो नहीं होएगा, ये ब्लैंक आएगा क्योंकि EOI जब हम सबमिट कराते हैं हमसे कोई डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड नहीं होते। जब हमारी EOI एक्सेप्ट हो जाएगी तब हमारे पास मैनिटोबा गवर्नमेंट हमसे कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगेगी, वो हमें यहाँ पे फिर अपलोड करने होंगे। देन हम अपनी फ़ाइल को रिव्यू करते हैं। हमने सारी इन्फॉर्मेशन अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन एंटर कर ली है। अब हमने अपनी जितनी भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी वो भी अपलोड कर दी है और हमने अब अभी हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड नहीं है तो उसका ऑप्शन डन होएगा। लास्ट में हमारे पास ऑप्शन आ जाता है, लास्ट टाइम हम अपनी EOI एप्लीकेशन को एक बार प्रीव्यू कर सकते हैं, जो कि करना बहुत ज़रूरी है। और हम अपने पॉइंट्स भी देख सकते हैं यहाँ पे जाके हमारे इन टोटल कितने पॉइंट्स बन रहे हैं। यहाँ पे हमारे एलिजिबिलिटी के हमने जो क्वेश्चन के आंसर दिए हैं उन सब के आ, वो सब कुछ यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। हमारा लैंग्वेज के स्कोर, जैसे कि मेरा listening eight, reading eight, writing seven, speaking nine, तो इस तरह से सारे पॉइंट्स आपको शो होएंगे। तो जितने ज़्यादा आपके स्कोर होएगा उतने ज़्यादा आपको लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी के पॉइंट्स मिलेंगे, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी आपको बताया था। इसके बाद हम अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पे शेयर कर रही करी है और मोर इन्फॉर्मेशन जो जो हमने यहाँ मेंशन किया वो सारा कुछ एक एक बार आप प्रीव्यू कर सकते हो, कुछ भी आपने चेंजेस करनी हो। कई बार हम जल्दी में कोई चीज़ मिस कर देते हैं, कहीं येस की जगह नो कर देते हैं, तो इसलिए एक बार प्रीव्यू करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और लास्ट में हम देख सकते हैं हमारे इन टोटल कितने पॉइंट्स बने। मेरे यहाँ पे जैसे कि 622 पॉइंट्स बन रहे हैं और यहाँ एडेप्टेबिलिटी के ही हमें 500 पॉइंट्स मिल जाते हैं। और अगर हम किसी और प्रोविंस में काम करके या स्टडी करके आए हैं उसके माइनस टू हंड्रेड पॉइंट्स। और आ, ये पॉइंट स्कोर अगर आपका 550 से ऊपर है तो ये बहुत अच्छा पॉइंट स्कोर माना जाता है। बाकी आजकल ड्रॉ 450 से 500 के बीच में आ रहा है, सो 500 प्लस स्कोर भी बहुत बढ़िया स्कोर है।
इसको रिव्यू करने के बाद हम अपनी फ़ाइल को सबमिट करने का बस ये लास्ट में ऑप्शन आ रहा है, आप अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पे टिक मार्क करोगे that you have read all the terms and condition और अपनी फ़ाइल सबमिट करवा सकते हो। आप कुछ लोग कहते हैं कि इतनी जल्दी हमें सबमिट कराने की ज़रूरत नहीं है, पर EOI पहले ही बना के रखने का जो फ़ायदा है वो ये है कि आप बिल्कुल मौके पे जाके आप अपनी EOI की प्रोफाइल बनाते हो, आपका एक्सपीरियंस आज पूरा हो गया, अगले दिन आप अपनी प्रोफाइल बना रहे हो, आपके पॉइंट्स नहीं मैच हो रहे या आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं मैच हो रहा, तो उस टाइम पे सोचने की बजाय आप अपनी पहले ही EOI की प्रोफाइल क्रिएट करके रखो ताकि आप अपना सारा प्रीव्यू कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। उसको सबमिट मत कराओ जब तक आपका एक्सपीरियंस पूरा हो रहा है। आप अपने स्कोर को डे बाय डे इम्प्रूव कर सकते हो, आप देख सकते हो कि आपकी कहाँ पे क्या कमी आ रही है, कहाँ पे पॉइंट्स आपके कम बन रहे हैं, तो उन चीज़ों को आप अपग्रेड कर सकते हो। सो बाय द टाइम आपकी, आपका वन ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ मैनिटोबा में पूरा होता है, उस टाइम तक आप काफ़ी चीज़ें देख सकते हो कि कहाँ कहाँ मैं अपने पॉइंट्स इंक्रीज़ कर सकता हूँ। अगर आप बिल्कुल ही लास्ट डे पर अपनी प्रोफाइल बनाते हो, आपके पास टाइम होगा नहीं अपने पॉइंट्स को इंक्रीज़ करने का। सो जितने भी आपके पॉइंट्स होंगे आपको उसी के साथ अपनी फ़ाइल सबमिट करानी होएगी। और ये भी केस हो सकता है कि आप इनएलिजिबल हो और फिर आप सोचोगे कि आ, मैं अपने पॉइंट्स कैसे इंक्रीज़ करूँ, अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कैसे बनाऊँ, और वो एक वेस्टेज ऑफ टाइम होगा। सो, इसलिए प्रोफाइल पहले ही क्रिएट करके रख लेना बहुत बेनिफिट रहता है कि जिस दिन आपका एक्सपीरियंस पूरा हुआ, बस आपने टर्म्स एंड कंडीशन को टिक मार्क किया और सबमिट कर दी अपनी प्रोफाइल। इसी के साथ मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। आप मेरी वीडियोस को बहुत लाइक करते हो, सपोर्ट करते हो। इसी तरीके से आप प्लीज़ मेरे को सपोर्ट करते रहो और आपके लिए ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं लेके आता रहूँगा। और मेरे चैनल के नीचे एक बेल आइकन होगा, उससे आपको मेरी जो भी नई वीडियोस हैं उनकी अपडेट मिलती रहेगी। Thank you for watching, have a good day.